Hello guys, welcome to my channel. और हम लोग आज घूमने जा रहे हैं, तो सबसे पहले हम लोग पांवटा साहिब जाएंगे अभी। तो देखिए, सबसे पहले राजू और उसके चाचू हैं जो वो गाड़ी में सामान रखने हैं। हमने थोड़ा बहुत खाने पीने का सामान भी रखा है और इसके साथ ही हम बैठ के अपनी गाड़ी में और निकल लिए हैं। और अभी हम अपना जो लोकल एरिया है उसको क्रॉस कर रहे हैं। और ये देखिए, बीच के रास्ते में हमें मिली है बहुत सारी गैयाँ और ये बहुत ही अच्छा था। पहले तो बहुत ज़्यादा मिलती थी, अब तो फिर भी काफ़ी कम हो गई है हमें रास्ते में सब मिलनी। और हम सबसे पहले जाएंगे आज पांवटा साहिब गुरुद्वारे, गुरुद्वारे साहिब जाएंगे हम लोग आज सबसे पहले। तो ये देखिए, हम, मैंने कभी नहीं देखा, मैं इस रोड पे फर्स्ट टाइम जा रही हूँ। कितनी सारी कलैरियाँ हैं बीच में और बीच में एक शहर आता है बिलासपुर, तो वहाँ से हमने लिया था पानी, क्योंकि हम भूल गए थे पानी लेना अपना, बाहर का पानी कम पीते हैं तो इसलिए हमने वहाँ से लिया पानी। और पुनीत लेके आया पानी और पीछे इसमें डिग्गी में रख दिया इसने कार की अपने चाचू के साथ। और अब हम यहाँ से निकल दिए हैं। और अभी क्या हुआ है कि हम लोग चाकू भूल गए थे अपना, तो विनीत के पापा गए हैं चाकू लेने, क्योंकि तो फिर उसके बाद वो जहाँ हम रुके थे उसका नाम खिदराबाद था। तो उसके बाद हम आगे चल दिए, तो आगे आएगा रास्ते में कलेसर, जो हरियाणा के एक वन्य जीव अभ्यारण्य है। तो वहाँ पर हम रुके तो नहीं है क्योंकि वैसे तो हमें भूख लग रही थी, ग्यारह बज चुके थे, तो हमने ब्रेड पर ऐसे ही जैम लगा के तो उसको खा लिया, ब्रेड जैम खाए हमने। ये देखिए कितना घना जंगल है यहाँ पे। कलेसर जो आ चुका है यमुनानगर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है ये कलेसर वन्य जीव अभ्यारण्य। और जब भी आपको मौका लगे तो आप यहाँ ज़रूर आइएगा। हमें तो अभी मौका नहीं लगा क्योंकि हम पहले जा रहे हैं first trip पे ही पांवटा साहिब जी गुरुद्वारे माथा टेकने जा रहे हैं, उसके बाद हम आगे जाएंगे। तो आगे का प्लान पता नहीं अभी क्या बनाएंगे लोग, जो भी इनका होगा तो हम उसके अकॉर्डिंग ही चलेंगे। पर मैं आपको एक बात बता दूं कि मैं इसी वजह से आज मेरी first trip हो पा, हमारी first trip है ये सोलो, तो मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है अपनी फैमिली के साथ जाना बहुत ज़्यादा। और कलेसर जो है, जो जीव अभ्यारण्य है, ये चालीस से पचास किलोमीटर के बीच में फैला हुआ है। और यहाँ पर बहुत जगह हमें बोर्ड लगे हुए दिखे हैं कि आप यहाँ से आराम से गुजरिए, कि यहाँ हाथी यहाँ से जाते हैं, उनका कॉरिडोर है, तो इस वजह से। पर मैंने एक चीज़ देखी है कि लोगों के अंदर थोड़ी सी भी अवेयरनेस नहीं है कि वो लोग जब भी निकल रहे हैं इतने बड़े जंगल से आप निकल रहे हो तो आपको हॉर्न नहीं यूज़ करना चाहिए। तो बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा हॉर्न यूज़ कर रहे थे, जो हमें नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे जो जंगली जीव होते हैं उनको बहुत ज़्यादा ही परेशानी होती है, बाकी तो किसी को नहीं होती।
बहुत ही अच्छा लगा हमें। देखिए हम हरियाणा से निकल के अभी निकल चुके हैं हिमाचल में। हम निकले थे अम्बाला से, अम्बाला के पास से, तो हम अभी हिमाचल में पहुंच चुके हैं, यानी कि पांवटा साहिब जी हम पहुंचने वाले हैं। और ये रही यमुना नदी, ये देखिए अभी हम निकल पहुंच रहे हैं और ये रास्ता है हमारा बिल्कुल। अभी देखते हैं कहाँ कितनी देर और लगेगी। हम तो फर्स्ट टाइम आए हैं तो इसलिए नहीं पता इतना ज़्यादा। पर इस रास्ते पर जो लोग हेमकुंड साहिब जाते हैं उनकी भी काफ़ी भीड़ होती है इन दिनों में, क्योंकि जून का महीना है तो जून के महीने में तो सब जगह भीड़ ही भीड़ होती है, लेकिन उस जगह थोड़ी ज़्यादा होती है। तो अभी हम गुरुद्वारे साहिब पहुंच चुके हैं। तो दीदी और मैं तो बाकी सब आगे आगे चल रहे हैं। देखिए गुरुद्वारे साहिब जी का मेन है ये, कितना अच्छा है यहाँ से, बहुत अच्छा व्यू। मैं तो लाइफ में ही फर्स्ट टाइम आ रही हूँ, मुझे तो मैं आपको बता ही नहीं सकती कि मुझे कितनी एक्साइटमेंट हो रही है। अभी हम गुरुद्वारे के अंदर चले गए थे और ये देखिए साइड में जो यहाँ पर एक नया भवन बन रहा है तो ये उसका मॉडल लगाया हुआ है, तो ये उसका मॉडल है, ये इसके अकॉर्डिंग अभी साइड में रेडी हो रहा है। और इतना हमने इसकी वीडियो बनाई तो इतना पुनीत लेने और राजू लेने गए थे देग, तो वो लोग कड़ा प्रसाद लेके आ गए हैं। तो इसके बाद हम जाएंगे अब गुरुद्वारे के अंदर माथा टेकने, महाराज जी को शुक्राना करने के लिए कि उन्होंने हमें, गुरु साहिब ने हमें अपने नगरी में बुलाया है। और ये गुरु गोविंद सिंह जी के द्वारा यूज़ किए गए बताते हैं कि हथियार हैं सारे। और ये बहुत ही अच्छा लग रहा है हमें इस जगह आके, इतना अच्छा लगा, इतना सुकून मिला है। सच बताऊं तो हम लोग गुरुद्वारे साहिब पहले भी जाते हैं, लेकिन आज मुझे फ़र्स्ट टाइम इतना अच्छा लग रहा है, मैं बता नहीं सकती, इतना बहुत सुकून मिल रहा है यहाँ। ये देखिए हम बाहर निकले थे साइड में जाने के लिए, तो उसके बाद हम निकल के साइड में से देखिए पीछे हम गए हैं गोविंद घाट पर, जहाँ पर यमुना जी बह रही हैं। और ये मैं एक बात बता दूँ, देखिए पानी कितना है, बहुत ज़्यादा आवाज़ होती है, लेकिन यहाँ पर यमुना जी की बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है। बताते हैं कि यहाँ पर यमुना जी को शांत कर दिया था कि आप शांत रहिए कि हमें अपनी तपस्या करनी है, तो इसीलिए यहाँ पर यमुना जी बिल्कुल शांत है और इतना ठंडा पानी है। यहाँ हमने फिर पंचस्नाना किया है, तो पंचस्नाना करने के बाद फिर देखिए यहाँ से गहरी भी काफ़ी है और बहुत ही अच्छा लग रहा है हमें। इसके बाद हम जो दूसरा तपस्थान है गुरु कृपाल जी को वहाँ पर आ गए हैं। हमने अब वहाँ माथा टेका, उसके बाद वहाँ लंगर छका है। लंगर छकने के बाद फिर हम अपनी अगली डेस्टिनेशन के लिए निकल गए वहाँ से। देखिए यमुना नदी, मैंने तो पहली बार इतनी चौड़ी कोई नदी देखी है, क्योंकि बाहर नहीं जाना हो पाता हम लोगों का, तो घर पे ही होते हैं तो बहुत कम रेयर मिलता है। तो मैं तो फर्स्ट टाइम ही देख रही हूँ ऐसा सब कुछ। और इसके बाद हम निकल चुके हैं अपना देहरादून के लिए। देखते हैं देहरादून रुकेंगे या फिर हम लोग सीधा मसूरी जाएंगे, अभी इस बात का हमारा कोई पक्का नहीं हो रखा। तो देखते हैं हम अगले व्लॉग में कहाँ पहुँचेंगे। तो तब तक मेरे साथ बने रहिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप सबका बहुत सारा thank you. ये देखिए पहुँचे यहाँ हर से जो देहरादून, हरिद्वार और मसूरी की दूरी लिखी है। Thank you for watching.